नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे सभी एंटी फंगल दवाइयों के बारे में और एक ही वीडियो के अंदर ये सभी एंटी फंगल्स दवाइयों को हम कवर करेंगे और जानेंगे उनके बारे में डिटेल में कि उनका यूज़ वगैरह क्या है, डोज वगैरह क्या रहते हैं, साइड इफेक्ट्स क्या डेवलप हो सकती है एंड वार्निंग्स की भी स्टडी करेंगे डिटेल में। तो ऐसे समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं एंटी फंगल दवाइयों के बारे में। तो ये ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जो अलग-अलग टाइप के जो फंगल इन्फेक्शंस होते हैं उनको ठीक करने के लिए यूज की जाती है। और स्पेशली ये मेडिकेशन क्या करती है कि जो फंगस की ग्रोथ होती है हमारे बॉडी के अंदर, तो वो ग्रोथ को इनहिबिट करके जो अपना काम करती है। और अलग-अलग फंगल इन्फेक्शंस, जैसे कि यहाँ पे आप डायग्राम में देख रहे हैं कि जो हमारे स्कैल्प के अंदर जो फंगल इन्फेक्शन होता है कि जिसको मेडिकल टर्म्स के अंदर टीनिया कैपाइटिस की कंडीशन हम कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इस तरह से डेंड्रफ जैसा फील होता है और उसके बाद वहाँ पे फंगल इन्फेक्शन डेवलप हो जाता है आपके बालों के अंदर। तो उसको ठीक करने के लिए दवाइयाँ यूज़ की जाती है कि जिसको स्कैल्प का दाद हम कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से एक रिंग वॉर्म की कंडीशन आपके, अ, सिर में प्रोड्यूस होती है, स्पेशली जो हमारे बाल होते हैं वहाँ पे होता है। दूसरा यहाँ पे हम देखें तो रिंग वॉर्म यहाँ पे जो देख रहे हैं कि स्किन के ऊपर इस तरह से दाद बना है, तो उसको ठीक करने के लिए यूज़ करते हैं। फिर एथलेट फीट की जो कंडीशन हम कहते हैं कि टीनिया पेडिस कहा जाता है मेडिकल टर्म्स में, तो उसको भी ठीक करने के लिए ये दवाइयों को हम प्रिस्क्राइब करते हैं। फिर टीनिया पेडिस का ये एक और डायग्राम आप देखो तो इस तरह से स्पेशली जो हमारे फीट होते हैं, जो पे-, पैर होते हैं, वहाँ पे नीचे की ओर ये इन्फेक्शन फैलता है। फिर टीनिया क्रूरिस की कंडीशन के स्पेशली इस तरह से कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिसको जॉक ईच भी हम कहते हैं। फिर पांचवा हम देखो तो नेल के अंदर जो फंगल इन्फेक्शन होता है या फिर नाखून का फंगल इन्फेक्शन हम कहते हैं। फिर, अ, टीनिया वर्सी कलर की जो कंडीशन है, इस तरह से आपके स्किन के ऊपर फंगल इन्फेक्शन फैलता है। फिर म्यूकर माइकोसिस की कंडीशन की जिसको हम ब्लैक फंगस डिसीज कहते हैं, उसको भी ठीक करने के लिए फंगल, अ, एंटी फंगल दवाइयाँ यूज़ की जाती है। फिर, अ, यहाँ पे आप देखो तो काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट होता है पेशेंट ये प्रॉब्लम के कारण, और इसमें भी स्पेशल एंटी फंगल दवाइयों का पूरा एक कोर्स चलता है। फिर वजाइना के अंदर जो यीस्ट इन्फेक्शन होता है उसमें भी एंटी फंगल दवाइयाँ यूज़ की जाती है कि अगर रीज़न वगैरह जो है वो फूक के कारण हुआ है। फिर जो कैंडिडा बैलेनाइटिस के जो कंडीशन है उसको भी ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन को जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है कि जिसको हम कहते हैं कि पेनिस के अंदर यीस्ट इन्फेक्शन होना। फिर कैरेटाइटिस के जो कंडीशन कि जिसके अंदर स्पेशली फंगल इन्फेक्शन आपके आईज के अंदर होता है तो उसको भी ठीक करता है ये मेडिकेशन। तो अब समझते हैं अलग अलग उनके एग्जाम्पल्स। तो सबसे पहले जो फेमस एंटी फंगल दवाई है वो है फ्लूकोनाजोल, और उसका एक यहाँ पे एक फॉर्मुलेशन हम देख रहे हैं 150 मिलीग्राम का ये टैबलेट। तो ये टैबलेट्स जो है वो वीक में एक ही बार लेनी होती है, और स्पेशली जो टीनिया इन्फेक्शंस होते हैं या फिर कैंडिडाइसिस की कंडीशन होती है तो उसमें सिंगल डोज थेरेपी के तौर पे भी ये कई बार जो है वो यूज़ की जाती है। इसी के कारण आप देखो तो उसके पैकिंग के अंदर सिर्फ और सिर्फ जो है वो एक ही टैबलेट अवेलेबल है कि जो सिंगल डोज की थेरेपी पे यूज़ किया जाता है और वीक में एक ही बार जो है उसको यूज़ करते हैं। उसका दूसरा एक वर्जन है वो है 100 मिलीग्राम के टैबलेट कि जो डीटी टैबलेट आते हैं, डिस्पर्सिबल टैबलेट, कि इसको क्या करना होता है कि टैबलेट को लेना होता है और फिर उसको पानी में डालना होता है और उसका जब सॉल्यूशन तैयार होता है तो वो सॉल्यूशन जो है वो पेशेंट लेते हैं। और ये स्पेशल जो सिस्टेमिक माइकोसिस की कंडीशन होती है, मतलब कि बॉडी के जो इंटरनल ऑर्गन्स में समझो कि कोई फंगल इन्फेक्शन हुआ है तो उस वक्त उसको ठीक करने के लिए इसको यूज किया जाता है और इसका डोज रहता है 100 मिलीग्राम पर डे और मैक्सिमम चार दिन तक जो है उसको यूज करना होता है। तीसरा ऑप्शन बनता है आई ड्रॉप्स का, कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 0.3 परसेंट के जो आई ड्रॉप्स आते हैं फ्लूकोनाजोल के, वो स्पेशली यूज किया जाता है और उसका डोज रहता है दो से लेकर तीन ड्रॉप पूरे दिन में जो है वो पेशेंट यूज करते हैं। और जो कैरेटाइटिस की जो हमने कंडीशन देखी कि जो आपके आंखों के अंदर फंगल इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करने के लिए ये यूज किया जाता है। फिर उसी के आई ड्रॉप्स के जैसे ही ईयर ड्रॉप्स के हमारे पास ऑप्शन है कि समझे कि आपके कान में फंगल इन्फेक्शन हुआ है और उसके कारण काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं, तो चार या पांच ड्रॉप जो है वो दिन में डाले जाते हैं तीन बार। और स्पेशली ये जो मेडिकेशन है इसके अंदर 0.3 परसेंट कॉन्सेंट्रेशन रहती है फ्लूकोनाजोल की। फिर एक और ऑप्शन है फ्लूकोनाजोल का, वो है आईवी ड्रिप का भी ऑप्शन रहता है कि जो वीक में दो या फिर तीन बार जो वो पेशेंट को लगाई जाती है। तो ये एक फेमस मेडिकेशन है कि जिसके सभी अलग अलग वर्जन्स जो है वो अवेलेबल है। नेक्स्ट समझो कि वो मेडिकेशन है ऑप्शन इसके अंदर वो है इट्राकोनाजोल। तो इट्राकोनाजोल के 200 मिलीग्राम के ये कैप्सूल्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं और उसका जो डोज रहता है वो एक टैबलेट या फिर उसके जो कैप्सूल्स है वो दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो वो पेशेंट ले सकता है और मैक्सिमम ये मेडिकेशन जो है वो सात दिन तक यूज की जाती है। फिर उसके 100 मिलीग्राम का भी ऑप्शन अवेलेबल होता है। नेक्स्ट हम देखें तो फेमस एंटी फंगल मेडिकेशन है वो है क्लोट्राइमाजोल। तो क्लोट्रामाजोल जो है वो एंटी फंगल भी है, एंटी ट्राइकोमोनल मेडिकेशन भी है कि जो स्पेशली वजाइनल टैबलेट्स में काफ़ी ज़्यादा उसको यूज़ किया जाता है। कि जो हमने आगे देखा कि वजाइनल यीस्ट इन्फेक्शन होता है तो उसमें ये जो है वो यूज़ की जाती है और रोज़ एक जो टैबलेट या फिर उसकी जो सपोजिटरी है वो वजाइना के अंदर रात को जो है वो इंसर्ट करनी होती है और मैक्सिमम छः दिन का जो है उसका कोर्स रहता है।
अगर कोई टैबलेट यूज़ नहीं कर पाता, सपोजिटरी यूज़ नहीं कर पाता, तो उनके लिए क्रीम के भी ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लोट्राइमाजोल की क्रीम का ऑप्शन अवेलेबल है, वन परसेंट की उसकी स्ट्रेंथ रहती है और वो अफेक्टेड एरिया में दिन में दो या तीन बार पेशेंट लगा सकते हैं। उसके we jail भी अवेलेबल है स्पेशली वजाइनल यूज़ के लिए, तो वो भी सेम आप दिन में दो या तीन बार जो है वो लगा सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है क्लोट्राइमाजोल के पाउडर का भी ऑप्शन आता है कि एक फेमस मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप देख रहे हैं क्लोसिप करके, कि ये जो पाउडर जो है वो आप जहाँ पे आपको फंगल इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पे स्प्रिंकल कर सकते हैं और ये भी दिन में दो या तीन बार जो है वो लगाया जा सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है टैबलेट्स के अंदर वॉरिकोनाजोल का, कि ये भी एक काफ़ी फेमस एंटी फंगल मेडिकेशन है और इसको दिन में एक ही बार लिया जाता है और कभी कभार ही दो बार जो है वो उसको यूज़ करनी होती है। पर ध्यान ये रखना होता है कि जब भी आप ये टैबलेट्स लेते हैं तो खाना खाने के एक घंटा पहले या फिर एक घंटे बाद जो है वो उसको ली जाती है और पैकिंग के अंदर इस तरह से आपको चार टैबलेट्स मिलती है, तो मैक्सिमम दो या चार दिन का ही ये कोर्स रहता है। नेक्स्ट ऑप्शन है उसके इंजेक्शन का भी ऑप्शन रहता है, पर उसके आपको डोज कैलकुलेट करना होता है और डोज कैलकुलेशन इस तरह से होता है, सिक्स एम जी पर के जी हर बारह घंटे पे लगाया जाता है, दो डोज जो उसके लगते हैं इस तरह से। तो प्रॉपर कैलकुलेशन के बाद वो आईवी में लगाया जाता है और वो भी आईवी फ्लूइड्स के अंदर डाइल्यूट करके। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है कीटोकोनाजोल। तो ये भी काफ़ी एक एंटी फंगल, काफ़ी फेमस एंटी फंगल मेडिकेशन है। तो फंगी साइड करके उसके ये टैबलेट्स आप देख रहे हैं, तो उसका डोज रहता है 200 मिलीग्राम दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार पेशेंट जो है वो ले सकता है। तो ये जो 200 मिलीग्राम के टैबलेट है वो आप दिन में ले सकते हैं, रात में भी ले सकते हैं, या फिर लोअर डोज में ट्रीटमेंट स्टार्ट कर रहे हैं तो दिन में एक ही बार लेना भी ठीक रहता है। फिर उसका शैम्पू भी आता है कि जैसे हमने देखा कि आगे कि हमारे बालों के अंदर जो स्कैल्प के अंदर फंगल इन्फेक्शन होता है तो उस वक्त उसका ये शैम्पू यूज़ किया जाता है कि एंटी डेंड्रफ शैम्पू रहता है, साथों साथ जो फंगल इन्फेक्शन वहाँ पे होता है उसको भी ये ठीक करता है। और इससे आपको आपके हेयर जो है वो अच्छे से वॉश करने होते हैं, वीक में दो या तीन बार ये शैम्पू को यूज़ करना होता है कि जिससे फंगल इन्फेक्शन जो है वो ठीक होता है। उसी तरह से उसके क्रीम का भी ऑप्शन बनता है कि ये कीटोवेट करके क्रीम आती है टू परसेंट के स्ट्रेंथ के अंदर, तो वो जहाँ पे फंगल इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पे पेशेंट दिन में दो या तीन बार लगा सकते हैं। फिर उसका साबुन भी आता है, तो आप नहाने के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं कि आपके स्किन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फंगल इन्फेक्शन फैला है और आप टैबलेट्स भी खा रहे हैं पर साथ में ये साबुन भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट लोशन का भी ऑप्शन है कीटोकोनाजोल में कि टू परसेंट के स्ट्रेंथ में लोशन भी आता है, तो लोशन भी पेशेंट जो है वो यूज़ कर सकते हैं, दिन में दो या तीन बार जो है वो उसको लगा सकते हैं।
नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है टर्बिना फोर्स करके जो टैबलेट आते हैं, मार्केटेड फॉर्मुलेशन है टर्बिना फोर्स। उसके अंदर हम मेडिकेशन की बात करें तो टर्बिनाफिन है 250 मिलीग्राम के टैबलेट। तो ये जो टैबलेट है वो दिन में एक या दो टैबलेट लेनी होती है हर छः या आठ घंटे के टाइम इंटरवल पे। नेक्स्ट ऑप्शन है उसके 500 मिलीग्राम के भी टैबलेट्स आते हैं कि अगर 500 mg की टैबलेट आप यूज़ करते हैं तो एक ही टैबलेट लेनी होती है पूरे दिन में, दो टैबलेट कभी भी यूज़ ना करें वरना इसका काफ़ी हाई डोज हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन अवेलेबल है वो है टर्बिनाफिन के वन परसेंट क्रीम का, कि टर्बिना फोर्स करके उसकी क्रीम भी आती है कि अगर कोई टैबलेट नहीं ले पाता या फिर टैबलेट से ठीक नहीं हो रहा तो आप वहाँ पे उसके क्रीम वगैरह भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट है वो है ग्रिसियोफुल्विन के टैबलेट्स का, कि जो 250 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ के अंदर मार्केट में अवेलेबल होती है और उसका जो डोज रहता है 125 से लेकर 250 मिलीग्राम क्यूआईडी, मतलब कि दिन में चार बार पेशेंट ले सकता है और खाने के साथ जो उसको लेनी होती है कि जिससे साइड इफेक्ट और दूसरे कॉम्प्लिकेशंस वगैरह ना हो। फिर ऑल अवेलेबल ऑप्शन है वो है एम्फोटेरिसिन बी का। तो एम्फोटेरिसिन बी का यहाँ पे आप इंजेक्शन देख रहे हैं तो उसके लिए डोज कैलकुलेशन करनी पड़ती है और ये जो है वो स्पेशली आईवी में लगाया जाता है और जो हॉस्पिटलाइज पेशेंट होते हैं, मतलब कि जैसे हमने म्यूकर माइकोसिस की कंडीशन देखी कि जो ब्लैक फंगस डिसीज का एक प्रॉब्लम देखा, तो इस तरह की फंगल इन्फेक्शन है कि जो आपके बॉडी के अंदर फैला हुआ है as well as internal organs को भी वो डैमेज कर रहा है, तो उस वक्त ये आईवी से दिया जाता है और डोज रहता है 0.3 से लेकर 0.7 मिलीग्राम पर केजी पर डे के हिसाब से जो है उसको लगाया जाता है। तो मतलब कि पेशेंट का वेट कैलकुलेट करके फिर ये प्रॉपर कैलकुलेशन के साथ ही डोज दिए जाते हैं। उसी में दूसरा ऑप्शन अवेलेबल है वो है लिपोसोमल एम्फोटेरिसिन बी का ऑप्शन रहता है कि इसका आप यहाँ पे देखो तो डोज रहता है तीन से लेकर पाँच मिलीग्राम पर केजी पर डे के हिसाब से आईवी के अंदर जो है उसको लगाया जाता है। तो ये सिर्फ और सिर्फ आईवी से ही यूज किया जाता है, आई में I am में नहीं लगाया जाता और प्रॉपर डोज कैलकुलेशन के साथ ही जो है उसको यूज किया जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन वो है सर्टाकोनाजोल का, कि जो स्पेशली वजाइनल यूज के लिए होता है। तो उसके आप यहाँ पे वजाइनल टैबलेट्स देख रहे हैं और ये सिंगल डोज थेरापी के तौर पे यूज किया जाता है कि एक जो ये टैबलेट है वो रात को इंसर्ट करनी होती है और ये एक ही बार यूज करना होता है वीक में, और सेकंड टाइम समझे कि उसका डोज रिपीट करना है तो गायनेकोलॉजिस्ट के सलाह के अकॉर्डिंग टू ही सेकंड डोज जो है वो लिया जाता है। उसी तरह से फेंटिकोनाजोल के भी वजाइनल टैबलेट्स आते हैं तो वो भी सिमिलरली यूज किया जाता है। एक ही टैबलेट जो है वो रात को वजाइना के अंदर इंसर्ट करनी होती है। फिर है निस्टाइटिन के वजाइनल टैबलेट्स का ऑप्शन अवेलेबल है, ये भी एक फेमस एंटी फंगल ड्रग है और एक टैबलेट जो है वो रात को इंसर्ट करनी होती है वजाइना के अंदर। और उसके कोर्स की हम बात करें तो टोटल 14 डेज का ये कोर्स रहता है कि अगर जो वजाइनल कैंडिडाइसिस की कंडीशन प्रोड्यूस हुई है तो उसमें ये मेडिकेशन यूज की जा सकती है कि अगर क्लोट्राइमाजोल से ठीक नहीं हो रहा तो ये ऑप्शन भी आपके पास रहता है।
फिर है निस्टाइटिन के ओरल सॉल्यूशंस भी आता है, तो इसका जो डोज रहता है एक एम एल जितना रहता है और दिन में चार बार जो है वो छोटे बच्चे को दे सकते हैं और ये खासकर ड्रॉपर को यूज करके ही बच्चे को जो है वो दिया जाता है कि अगर बच्चों को कोई फंगल इन्फेक्शन हो रहा है। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है नाटामाइसिन के ऑप्थाल्मिक सॉल्यूशन का। फाइव परसेंट के स्ट्रेंथ में ये अवेलेबल होता है और ये जो आई स्पेशलिस्ट होते हैं उनके सलाह के अकॉर्डिंग टू ही ये मेडिकेशन को यूज किया जाता है। फिर एंटीफंगल में नेक्स्ट ऑप्शन अवेलेबल है वो है इकोनाजोल का। तो इकोनाजोल के क्रीम्स अवेलेबल होते हैं और वो दिन में तीन, दो या तीन बार जो वो आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर मिकोनाजोल के क्रीम्स का भी आप एक ऑप्शन बनता है कि जो दो या तीन बार जो आप अप्लाई कर सकते हैं। स्पेशली जो जॉ कीच की जो कंडीशन होती है उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन यूज की जाती है। फिर एक क्रीम का ऑप्शन हम देखें तो वो है ऑक्सीकोनाजोल का। तो ऑक्सीकोनाजोल के क्रीम भी आते हैं, लोशन भी आता है और वो सिमिलरली यूज किया जाता है कि दिन में दो या तीन बार जो है वो पेशेंट उसको जो है वो यूज करते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हम यहाँ पे हम देखें तो लिवाफिन के जो क्रीम आते हैं कि जिसके अंदर सॉल्ट कंटेंट है, एमोरल्फिन करके है कि वो एक फेमस एंटी फंगल मेडिकेशन है और ये भी क्रीम दिन में दो या तीन बार लगाई जा सकती है। फिर सोडियम थायोसल्फेट का जो लोशन आता है, स्पेशली जो वर्सी कलर की हमने कंडीशन देखी तो उसमें जो है वो यूज किया जाता है कि ये लोशन जो है वो लगाया जाता है दिन में दो या फिर दिन में तीन बार। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे हम देख रहे हैं क्रीम के अंदर वो है साइक्लोपायरॉक्स का देख रहे हैं कि 0.77 परसेंटेज की स्ट्रेंथ में ये अवेलेबल होता है। यूएसपी के अकॉर्डिंग टू जो उसको बनाया जाता है, पर ये स्पेशली जो है वो स्किन के ऊपर ही जो है वो लगाया जाता है, अंदर जो है उसको नहीं लगाया जाता। मतलब कि जो एक्सटर्नली ही उसको लगाया जाता है, ना ही उसको आईज में लगाना है, ना ही आपको बॉडी के कोई इंटरनल पार्ट में लगाना है, सिर्फ और सिर्फ स्किन के ऊपरी लेयर पे ही उसको लगाया जाता है। फिर ब्यूटेनाफाइन के भी क्रीम्स अवेलेबल होते हैं कि जो यहाँ पे एक फॉर्मुलेशन देख रहे हैं हम ग्लेनमार्क का फिनटॉप क्रीम है कि जो दिन में तीन, दो या तीन बार जो वो पेशेंट लगा सकते हैं। फिर लुलिकोनाजोल के भी क्रीम के ऑप्शन अवेलेबल है कि जो दो या तीन बार लगाया जा सकता है। ललीफिन करके यहाँ पे उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है, लू फंगल करके मेडिकेशन है कि जो क्रीम्स के ये अलग अलग हमारे पास ऑप्शन हो गए हैं। फिर टैबलेट में एक और ऑप्शन हम देखें तो वो है पोसाकोनाजोल का कि मार्केटेड फॉर्मुलेशंस के अंदर 100 मिलीग्राम के ये इसके गैस्ट्रो रेजिस्टेंस टैबलेट अवेलेबल होते हैं और उसका जो डोज रहता है 300 मिलीग्राम पर डे, मतलब कि आप 100 मिलीग्राम का ये टैबलेट यूज कर रहे हैं तो वो दिन में दो या फिर तीन बार जो वो पेशेंट यूज कर सकते हैं। तो ये हो गए अलग अलग ऑप्शन, सब जानते हैं उनके साइड इफेक्ट्स के बारे में। तो अगर ये मेडिकेशंस आपको सूट नहीं करती तो उसके कारण प्रॉब्लम और बढ़ सकती है, स्किन के ऊपर इस तरह से रैशेज जो वो डेवलप हो सकते हैं। सेकंड हम देखें तो उसके कारण एबनॉर्मल हार्ट रिदम हो सकते हैं कि जिसको टॉर्सेट डी पॉइंट्स की कंडीशन कही जाती है। किस तरह से आपके ये ऊपर वाला आप डायग्राम देखो तो वो जो है वो ये वाला जो है वो नॉर्मल है और ये इस तरह से एबनॉर्मल कंडीशन जो वो प्रोड्यूस होती है हार्ट रिदम की। तो ये खास आपको ध्यान रखना कि कोई हार्ट का पेशेंट या फिर जिनके ऑलरेडी हार्ट बीट्स इरेगुलर रहते हैं, उनको ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करनी चाहिए। उसके क्रीम वगैरह यूज़ करे तो चलता है, पर ओरल या फिर आईवी में जो वो यूज़ नहीं कर सकते। फिर ऑप्शन ये जो है कि इंक्रीज कर सकता है एसिड का प्रोडक्शन, मतलब कि उसके कारण क्या हो सकता है कि पेशेंट की एसिडिटी बढ़ सकती है या फिर सीने में जलन जैसा उसको फील हो सकता है। और दूसरे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट देखें तो nausea, vomiting, diarrhoea, headache, abdominal pain और आ, सोने में दिक्कतें आना, ये सब कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। अब उसके वार्निंग्स की हम बात करें तो अगर किसी को एलर्जी है ये दवाइयों की तो उसको यूज़ ना करें। कोई भी एंटी फंगल की आपको एलर्जी है तो प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ यूज़ किया जाता है। फिर जो लीवर डिसीज के जो पेशेंट होते हैं उनके लिए भी ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करते कि जिसको हम हिपेटिक डिसीजेस कहते हैं। फिर जो किडनीज के पेशेंट होते हैं उनके लिए भी प्रॉपर जो एक वार्निंग रहती है यूज़ करने पर। एंड प्रेगनेंसी के दौरान सिर्फ और सिर्फ फ्लूकोनाजोल और वो भी सिंगल डोज की थेरापी यूज़ की जाती है कि जो हमने 150 मिलीग्राम के जो एंटीफंगल की बात की थी, 150 मिलीग्राम के फ्लूकोनाजोल के सिर्फ वही यूज़ किए जाते हैं। दूसरे एंटीफंगल यूज़ करने से साइड इफेक्ट हो सकते हैं या फिर जो क्लोट्राइमाजोल है वो आप यूज़ कर सकते हैं वजाइनली। फिर दूसरे कुछ वार्निंग्स हम देखें तो अगर किसी के बॉडी के अंदर मैग्नीशियम की मात्रा कम है उसके ब्लड के अंदर या फिर पोटेशियम की मात्रा कम है तो उसको जो है वो यूज़ ना करें। तो एडवाइस यहाँ पे ये रहे कि आप वीडियो को ज़रूर से शेयर करें अलग अलग व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जो भी आपको नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोस देखने हैं उसका आप कमेंट करें और मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.